ब्रेक के बाद स्वागत है और अब बात करेंगे जालौर संसदीय क्षेत्र में लोकसभा चुनाव को लेकर भाजपा और कांग्रेस दोनों प्रत्याशी ग्रामीण मतदाताओं पर पूरा फोकस कर रहे हैं। गांव में दौरा कर रहे, हर रोज दर्जनों जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं और भाजपा प्रत्याशी devji patel लगातार दो बार जालौर से जीतकर अब तीसरी बार चुनाव मैदान में है। भाजपा प्रत्याशी devji patel से दर्जन भर गाँव का दौरा कर जनसभाओं को संबोधित किया है। वहीं केंद्र सरकार की उपलब्धियों को भी गिनाया और भाजपा प्रत्याशी devji patel से ट्रेन सहित महत्वपूर्ण मुद्दों पर खास बातचीत की हमारे संवाददाता लूणाराम दर्जी ने।
जालोर में लोकसभा चुनावों को लेकर बिगुल बज चुका है। लगातार भाजपा और कांग्रेस के प्रत्याशी सभाएं आयोजित कर लोगों के बीच पहुंच रहे हैं। मेरे साथ भाजपा के प्रत्याशी devji patel हैं, जो लगातार जालोर से दो बार जीत चुके हैं, तीसरी बार चुनावी मैदान में हैं। devji patel साहब, जिस तरीके से आप सभाएं आयोजित कर रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं, कैसा फीडबैक मिल रहा है?
जनता के अंदर आज एक ही धारा बनी हुई है पूरे भारतवर्ष में। आदरणीय नरेंद्र मोदी वापस देश के प्रधानमंत्री बने और जो गरीबों के विकास के लिए जो कार्य किए हैं उन कार्यों को आगे गति प्रदान करे। हमारे क्षेत्र में प्रधानमंत्री आवास से लेके ट्रेनों तक की सुविधा, नर्मदा नहर से लेके कई संचार क्रांति तक हम लोग आगे बढ़े हैं, उसको और आगे बढ़ाने का काम हम कर रहे हैं। और इस बार भी बड़े भारी बहुमत से यहाँ से भारतीय जनता पार्टी की सीट जिता के यहाँ की जनता ने भेजने का मूड बना चुकी है।
विरोधी जो प्रत्याशी है उनकी ओर से ट्रेन को लेकर जो आरोप लगाए जाते हैं, आपने भी संबोधन में क्या, वो क्या है?
विरोधी ये कह रहे हैं कि ये ट्रेन स्पेशल ट्रेन है और इन्होंने कोई कार्य नहीं किया। और इन्होंने एक इनका ही वीडियो है जिस वीडियो में इन्होंने कहा था कि अगर बॉम्बे से ट्रेन निकलती है, भीनमाल, रानीवाड़ा और जालोर रुकती है तो आप भाजपा को वोट देना, ऐसा संबोधन में इन्होंने कहा था। मैं रतन देवासी जी को वही कथन याद दिलवाना चाहता हूं कि जो आपने कहा था मैंने वो ट्रेन चला दी और ये ट्रेन जब तक मैं जिंदा हूं तब तक चलेगी, ये भी मैंने वादा किया हुआ है। राष्ट्र की सुरक्षा हर आदमी के दिल में है, हर आदमी चाहता है कि हमारा राष्ट्र सुरक्षित रहे और नेचुरल है, जब राष्ट्र सुरक्षित रहेगा तो उसमें रहने वाला व्यक्ति भी सुरक्षित रहेगा। ये सारे विषय लोगों के बीच में और इन सारे सब्जेक्ट को पूरा कर रहे हैं आदरणीय नरेंद्र मोदी जी। इसलिए हर दिल में और हर घर में मोदी है और मोदी जी ही भारत के अगले प्रधानमंत्री बन के वापस भारत को नए भारत का निर्माण करेंगे।
ये है भाजपा के प्रत्याशी devji patel, जिन्होंने यहाँ डूंगरी गांव में जनसभा को संबोधित किया। Luna Ram, first India news, Jalore.